तो hello guys, this is investment ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Tamilnad mercantile bank के ऊपर। दोस्तों एक नया आईपीओ खुल गया है, आज डे टू है उसका सब्सक्रिप्शन का, कितना सब्सक्राइब हुआ है डे टू के अंदर 8 पीएम का GMP update पर चर्चा करेंगे और अल्टीमेटली अगर आप इस आईपीओ में लगाते हैं तो कितना प्रॉफिट और कितना लॉस आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। मेरा Final decision भी इस आईपीओ में आता हुआ देखने को मिलेगा कि आपको अप्लाई करना है या फिर अवॉइड करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अपन आ गए हैं फॉरेन मार्केट्स पर। तो आप देख सकते हैं करंटली sgx nifty डेढ़ सौ पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है, तो ग्रे मार्केट प्रीमियम पर इसका सीधा सीधा इंपैक्ट पड़ता है। बट डेफिनेटली अभी जो अपडेशन है वो नहीं हुआ है। कल डेफिनेटली दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम में छोटी सी गिरावट आ सकती है कल की मार्केट के अकॉर्डिंग। अभी आप देख सकते हैं sgx nifty 140 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है, तो थोड़ा बहुत इंपैक्ट ग्रे मार्केट पर जरूर पड़ सकता है। वरना अब फाइनली अगर बात करें Tamilnad mercantile bank के ऊपर, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर oldest private sector bank in India. It offers an array of banking and financial services to retail customers, micro, small and medium enterprises. यानी एमएसएमईज में कंपनी का कामकाज है, रिटेल इन्वेस्टर्स का, रिटेल आप कह सकते हैं रिटेल स्मॉल इन्वेस्टर्स कस्टमर्स इसमें कामकाज करते हैं। और डेफिनेटली दोस्तों स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है कंपनी का, आप देख सकते हैं यहाँ पर deposit from diversified customer base including retail customers, agricultural customers and S M S M S M E. तो एक बैंकिंग सेक्टर का जो आप कह सकते हैं कि आता हुआ देखने को मिल रहा है, आई थिंक सो उज्ज्वल के बाद ये आ रहा है बैंकिंग सेक्टर से, उससे पहले उज्ज्वल था आई थिंक सो। तो काफ़ी टाइम बाद दोस्तों कोई प्राइवेट सेक्टर बैंक आपको वापस से लॉन्च होता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड डेफिनेटली सबसे इंपॉर्टेंट है कंपनी का प्रदर्शन। तो आप देख सकते हैं 2020 में कंपनी का जो प्रदर्शन था उसमें जो कंपनी का एसेट्स थे वो 42,758 करोड़ के थे। एंड अभी जो कंपनी का प्रॉफिट है, आप प्रॉफिट पर नजर ही रखें, 2020 में 461 करोड़, उसके बाद प्रॉफिट बढ़कर होता है छह सौ चौपन करोड़ एंड उसके बाद प्रॉफिट बढ़कर होता है 901 करोड़। तो कंपनी अभी आप कह सकते हैं अपनी काफ़ी अच्छे स्थिति में चलती हुई देखने को मिल रही है। लेकिन कुछ खराब बातें भी है। सबसे बड़ी खराब बात कभी कंपनी के लीगल कोर्ट केसेस काफ़ी सारे चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। बाकी कंपनी में कोई खराबी नहीं है। एंड थोड़ा सा जो दूसरा मेरा नेगेटिव फैक्टर है वो है प्राइस बैंड। पाँच सौ रुपये पर प्राइस बैंड तय किया गया है, जो कि काफ़ी बड़ा प्राइस बैंड तय माना जाता है। आप डायरेक्ट टक्कर किससे ले रहे हैं? एसबीआई से। और अगर स्पेस की बात करें तो इस स्पेस में एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है, उससे आप टक्कर ले रहे हैं। तो डेफिनेटली थोड़ा सा जो प्राइस बैंड है वो ज़्यादा ऊपर तय किया गया है। एंड अब अगर बात करें इसका डिटेल्स की तो पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो आज डे टू था दोस्तों सब्सक्रिप्शन का, पाँच तारीख को खुला, सात तारीख को ये बंद होने वाला है। दस रुपये पर शेयर दोस्तों फेस वैल्यू तय की गई है कंपनी की।
टेन रुपीज़ फेस वैल्यू तय की गई है डेफिनेटली। एंड अगर बात करें प्राइस बैंड पाँच सौ रुपये से पाँच सौ पच्चीस रुपये पर शेयर, तो अगर ये आप देख लीजिए ओवर सब्सक्राइब होता है, वैसे दोस्तों अब सब्सक्राइब हो चुका है, डेढ़ गुना भर चुका है ये, तो डेफिनेटली आपको जो शेयर्स है वो 525 के अकॉर्डिंग मिलते हुए देखने को मिलेंगे। 28 शेयर हर रिटेल निवेशक को मिनिमम मिलते हुए देखने को मिलेंगे। एंड अगर हम बात करें टाइम टेबल की, तो दोस्तों क्लोजिंग डेट जो है वो 7 तारीख है, यानी कल के दिन ये आईपीओ बंद हो जाएगा। उसके बाद 12 तारीख यानी लगभग 4-5 दिनों बाद, जी हाँ 5 दिनों बाद आपको आईपीओ का पता चलेगा कि आपको आईपीओ आया है कि नहीं आया है, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट है इस दिन। एंड उसके बाद इनिशिएशन ऑफ रिफंड यानी रिफंड जो है वो 13 तारीख को आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड 14 तारीख को आपके जो शेयर्स है वो आपके डीमैट खाते के अंदर आते हुए देखने को मिलेंगे और 15 तारीख के दिन इसकी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। तो ये तो सारी डिटेल्स हो गई। एंड अब अगर बात करें Tamilnad Mercantile Bank का रिव्यू का, तो आप देख सकते हैं review on all counts expect the pending legal matters regard to OFS issue fairly priced and holds good future prospects. So conservative, the steady growth track record and sound fundamentals of the bank अगर of well considering, uh, reasonably priced issue for a medium to long term perspective. तो यहाँ पर जो रिव्यू किया गया है उसमें यही है कि कंपनी के जो कोर्ट केसेस है वो एक अदर एक्सपेक्ट है, लेकिन कंपनी लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप बाय करना चाहते हैं तो अच्छी है। शॉर्ट टर्म की अगर अभी अपन बात करें उससे पहले सब्सक्रिप्शन पर आ गए तो क्लियरली सब्सक्रिप्शन निकल कर आ रहा है। सबसे ज़्यादा जो आप कह सकते हैं कि पार्टिसिपेशन है वो है रिटेल निवेशकों की। 3.61 टाइम्स रिटेल ने भरा ये आईपीओ को, और आज दूसरा दिन था आप कह सकते हैं, तो दूसरे दिन 3.61 टाइम्स आईपीओ भरा है, यानी हर 4 निवेशकों में से एक निवेशक को आईपीओ मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली अभी से ही कंपटीशन काफी हाई होता हुआ देखने को मिल रहा है। ओवरऑल 1.53 टाइम्स ये आईपीओ सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अब अगर बात करें रेटिंग की तो 5 में से 4 स्टार की रेटिंग दी गई है, ऑलमोस्ट 963 वोट्स यहाँ पर हो चुके हैं। एंड फाइनली अब अगर बात करें ग्रे मार्केट की तो पच्चीस रुपए करंटली ग्रे मार्केट चल रहा है। आज डबल होती हुई देखने को मिली है ग्रे मार्केट। कल जो ग्रे मार्केट थी वो थी बारह रुपए और आज है ऑलमोस्ट पच्चीस रुपए। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम में एक तगड़ा उछाल देखने को मिल रहा है। अगर अपन बात करें आईपीओ प्राइस की 525 तो ऑलमोस्ट पाँच सौ पचास रुपए पर अभी करंटली ये आईपीओ आपको एस्टिमेटेड प्राइस लिस्टिंग दिखा रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर मार्केट के सेंटिमेंट सुधरते हैं तो लिस्टिंग हो सकती है 10-20% की, बट डेफिनेटली रिस्की निवेशक, रिस्की ट्रेडर से इसमें आईपीओ में अप्लाई करें। एंड अगर अपन बात करें हाईएस्ट कितनी GMP गई है तो आप देख सकते हैं हाईएस्ट GMP 34, लोवेस्ट जीरो रुपीज़ की। तो जीरो रुपीज़ से GMP शुरू हुई है और हाईएस्ट 34 जाती हुई देखने को मिल रही है। करंट ग्रे मार्केट पच्चीस रुपये एंड अज्यूम कर रहे हैं कि अगर जिसे आपसे अभी GMP है तो अच्छी लिस्टिंग आपको इसमें होती हुई देखने को मिल सकती है। एंड अब अगर बात करें मेरा क्या डिसीजन है फाइनली, तो फाइनली मेरी यही सलाह है, जो निवेशक, जी हाँ, जो निवेशक रिस्क उठा सकते हैं, अगर मान लीजिए उनको आईपीओ आ गया और उसके बाद उनको 3 4 5 महीने होल्ड करना पड़े, अगर प्रॉफिट के लिए या फिर अपने प्राइस के लिए, वही निवेशक इसमें लगाए। और हो सकता है अगर मार्केट यहाँ से अट्ठारह हज़ार होते हैं तो आपको 10 से 20 परसेंट यानी 25 20 25 परसेंट का लिस्टिंग इन दे दे। बट मेरी यही सलाह है कि रिस्की ट्रेडर्स, रिस्की निवेशक ही इस आईपीओ में लगाए, वरना अभी आप थोड़ा वेट करिए, डेफिनेटली आने वाले कुछ टाइम में बड़े बड़े आईपीओ आएंगे, टाटा का, रिलायंस का, काफ़ी सारे आईपीओ लाइंड अप है, वो सब आईपीओ आते हुए देखने को मिलेंगे, तो उनमें आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट पर मेरे को जरूर टैग करिएगा। Thank you friends watching this video.